Hey, good morning aspirant, welcome to all of you on crack now. Crack now पे मैं जय सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। Aspirant, BPSC mains daily answer writing series में हमने पिछले कई क्लासेस में जो बिहार के इंडस्ट्रीज, बिहार की स्वास्थ्य सुविधाओं, बिहार के एग्रीकल्चर और विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन पर हमने अपना डिस्कशन किया। और लास्ट क्लास में हमने बिहार की जो संघवाद, बिहार केंद्र सरकार और राज्य सरकार की जो संघवाद परिवर्तन संबंधी जो संशोधन संबंधी नीतियां हैं उसके संदर्भ में क्वेश्चन को देखा था। आज हम देखेंगे कि बिहार में दलितों और आदिवासियों की क्या स्थिति है, उसके संदर्भ में जो सामाजिक आर्थिक स्थिति है उसमें हमें अपना मूल्यांकन करना है। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि वो नीडी बच्चे जो हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बनकर अपनी answer writing को इम्प्रूव करना चाहते हैं वह लाभान्वित हो सकें। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया गया रहता है, आप क्वेश्चन को लिखकर अपने आंसर को उस लिंक पर, उस टेलीग्राम चैनल पर सबमिट करें। विद इन 72 आवर्स आपको आपका रिव्यू मिल जाएगा। एक और बात, जिसमें हमारा जो एप्लीकेशन है crack now के नाम से हमारा वेबसाइट है, उस पर जाकर आप अपने आप को रजिस्टर करके कई सारे मॉक टेस्ट bpsc के रिगार्डिंग अटेम्प्ट कर सकते हैं और अपना जो लेवल है फ्री के लिए उसको जांच सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास और देखते हैं क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन आपका है कि analyse the socio economic status of marginalised communities like Dalit and Adivasis in Bihar, highlighting key issues and possible solution. Bihar में दलितों और आदिवासियों जैसे हाशिए पर रहने वाले समुदायों की सामाजिक आर्थिक स्थिति का विश्लेषण करें, प्रमुख मुद्दों और संभावित समाधानों पर प्रकाश डालें। तो बेसिकली जो समस्याएं हैं, और खास करके जो आदिवासी समाज है, जो दलित और जस्ट मिनट, जो दलित और आदिवासी जो समाज है वह हाशिए पर रहने वाले समुदायों का जो सामाजिक आर्थिक स्थिति है उसका विश्लेषण करना है। और जो विभिन्न मुद्दे हैं, जैसे आपके मुद्दे क्या आएंगे, मुद्दे आपके रोजगार आएंगे, शिक्षा आएगा, स्वास्थ्य सेवा आएगा, भूमि अधिकार आएगा, सोशल स्टेटस आएगा, ये सारी चीज़ें आपकी इनके संदर्भ में चर्चा करनी है। तो चूँकि हम देखते हैं कि दलितों और आदिवासियों की जो स्थिति है, सरकार इनको मेन स्ट्रीम में लाने के लिए विभिन्न प्रकार के प्रयास, जैसे कि जो इनके है, आर्ट होते हैं, जो इनके हैंडीक्राफ्ट मटेरियल्स होते हैं, जो इनके हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट होते हैं, उनके लिए एक बाजार उपलब्ध कराकर इनको मेन आर्थिक प्रक्रिया में जोड़ना, यह इसके लिए विभिन्न प्रकार के प्रयास चलाए जा रहे हैं, जिसमें इंडिया हाट, हुनर हाट, उस्ताद योजना, इस तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिसमें इनको आ, सामने से आगे आकर अपने आप को रिप्रेजेंट करने का मौका मिलता है। तो ये सारी चीज़ों पे हम डिस्कस करेंगे, जो कि आपके जो समाधान होंगे उसके संदर्भ में भी ये पॉइंट आ जाएंगे। लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं कि समस्याएं कहाँ पर हैं। जैसे अगर हम देखें कि हाशिए पर रहने वाले यह समुदाय जो हैं वह काफ़ी वंचित भरी ज़िंदगी जी रहे हैं, उन्हें बेसिक एमेनिटीज़ नहीं है, सोशल स्टेटस नहीं है, जातिवादिता जो है वह कहीं ना कहीं इनको बहुत बुरी तरह प्रभावित करती है, आर्थिक साधन नहीं है इनको अपने आप को ऊपर करने के लिए, आरक्षण जो मिला भी हुआ है वह उस रूप में इनके लिए सक्षम नहीं हो पाया है कि इसका एक ब्रॉड वर्ग, बहुत विस्तृत वर्ग इसका लाभ उठा पाए। तो जो समस्याएं हैं उस समस्याओं को फेस करने में इन्हें बहुत तकलीफ होती है और उस उसमें ये अपना पिछड़ापन जो है उसको प्रदर्शित करते हैं। तो इस रूप में आप देखेंगे, अगर हम देखें तो इसमें जो बाधाएं बनती हैं उनकी स्थिति और जो उनके मुद्दे हैं, तो जो प्रमुख बाधाएं हैं और उसमें जो सामाजिक आर्थिक स्थिति है उसमें सबसे बड़ी चीज़ है शिक्षा। अगर हम देखें तो शिक्षा यहाँ पर यहाँ पर हम देखें तो शिक्षा जो है वह इनके लिए उस रूप में शिक्षा नहीं है, क्योंकि इनको अगर ग्रामीण स्तर पर देखें या फिर शहरी स्तर पर भी देखें तो जो शिक्षा का एक महत्वपूर्ण उपयोग इनके लिए हो सकता है वह सामाजिक बदलाव हो सकता है। इनको एक सामंजस्य मिलना चाहिए, एक समानता मिलनी चाहिए अदर सामाजिक वर्ग के बीच, लेकिन वह इससे पिछड़े रह जाते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो उच्च क्वालिटी की शिक्षा का अभाव होने के कारण यह मेन स्ट्रीम जो आर्थिक सिचुएशन है उसमें शामिल नहीं हो पाते। तो अब अपर्याप्त बुनियादी ढांचे, प्रशिक्षित शिक्षकों की कमी और आर्थिक बाधाओं के कारण जो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा तक इनकी पहुंच जो है वह सीमित है। और दलित और आदिवासी बच्चों में जो स्कूल छोड़ने की दर है वह काफ़ी ऊंची है। तो इसमें इनका जो है शिक्षित जो एक एजुकेशन है वह नहीं है। साथ ही ड्रॉप आउट जो रेट है, ड्रॉप आउट रेट वह काफ़ी उच्च है, ड्रॉप आउट रेट काफ़ी उच्च है। तो इस प्रकार से यह जो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है कि सभी को समावेश समावेशित करते हुए उनके उच्च जीवन स्तर तक लेके जाना, वह कहीं ना कहीं यहाँ पे पीछे छूट जाता है। इसके अलावा देखें तो रोजगार, जब आप देखेंगे इन समुदायों में अधिकांश व्यक्ति जो होते हैं वह दैनिक मजदूरी करने वाले होते हैं, कृषि क्षेत्र में लगे हुए हैं, लेकिन कम वेतन पर या फिर कम दैनंदिन कम वेतन के रूप में जो कम उनकी दिहाड़ी मिलती है, जिसे हम लेमन टर्म में कहते हैं, वह काफ़ी कम है और विभिन्न प्रकार के जो घरेलू निर्माण कार्य है उसमें लगे हुए हैं। तो इनका स्तर बहुत ऊंचा नहीं है, तो रोजगार की स्थिति इनके जो है वह दयनीय है। यह आपका शिक्षा हो गया, यह आपका रोजगार हो गया। रोजगार जो है वह इनका वह काफ़ी दयनीय स्थिति में है। स्वास्थ्य सेवा, तो स्वास्थ्य सेवाओं तक जो सीमित बुनियादी पहुंच है इनकी वह है, जागरूकता की कमी है और यह विभिन्न प्रकार के अंधविश्वास से घिरे हुए हैं जो इनके स्वास्थ्य की जो क्षमता है उसको निम्न कर देती है। तो स्वास्थ्य जो इनका स्तर है वह काफ़ी निम्न है, स्वास्थ्य स्तर इनका काफ़ी निम्न है। आप इन सब पॉइंट को जब लिखोगे तो कहीं ना कहीं कनेक्ट कर पाओगे इनकी जो सापेक्षिक वंचना है उसके संदर्भ में। इसके अलावा भूमि अधिकार, इनके पास नाम मात्र की भूमि होती है और वह भूमि भी बेसिकली आर्थिक भेदता और शोषण का शिकार बनती है। अगर इनकी भूमि किसी उच्च समूह वाले वर्ग के मध्य होती है तो इन्हें उसके इस्तेमाल संबंधी जो एक स्वतंत्रता होनी चाहिए उसमें भी बाधा फेस करनी पड़ती है। तो भूमि अधिकार इनके सीमित हैं, आप लिख सकते हैं इनके जो भूमि अधिकार हैं वह सीमित हैं, भूमि अधिकार इनके सीमित हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो जो बेसिक चीज़ है, राजनीतिक प्रतिनिधित्व तो इनका कम है। आरक्षण इनको मिला हुआ है लेकिन विशेष वर्ग या फिर जो जिन्होंने डेवलप कर लिया वही एक पर्टिकुलर व्यक्ति आगे बढ़ रहा है, वही पर्टिकुलर क्षेत्र आगे बढ़ रहा है। इसमें जो सामूहिक डेवलपमेंट होना चाहिए वह नहीं हो पा रहा है। तो आरक्षण नीतियों के बावजूद प्रभावी राजनीतिक प्रतिनिधित्व और निर्णय लेने के स्तर पर भागीदारी का अभाव इनमें देखा गया है। अब ये महत्वपूर्ण मुद्दे और जो हैं उसको देखें तो जातिगत भेदभाव जो कि कूट कूट कर भरा होता है, जो जातिगत भेदभाव का सामना करना पड़ता है इन्हें। कूट कूट कर भरा होने से तात्पर्य यह है कि पी साईराज की एक रिपोर्ट है जिसमें उन्होंने ग्रामीण स्तर पर किए गए अपने शोध में बताया कि जो मेट्रो सिटीज़ में संकल्पना बदली है, ग्रामीण क्षेत्रों में स्थिति अभी भी बहुत हद दर्जे तक नहीं बदल पाई है। वहाँ पर जो कास्टिज्म है वह दिखाई देता है। आप इसे मानिए या ना मानिए वो एक अलग मुद्दा है, लेकिन यह एक जो एक एमिनेंट रिपोर्टर है उनकी सालों की रिपोर्ट बताती है कि वह स्तर अभी भी बरकरार है। कमोबेश चीज़ें बदली हैं लेकिन उन्हें इस सब जातिगत जो मुद्दे हैं, जातिगत जो समस्याएं हैं उनको फेस करना पड़ता है। तो ये हैं, तो आप इन मुद्दों में जातिगत भेदभाव देखेंगे, जातिगत भेदभाव, जातिगत भेदभाव में उनको मंदिरों के स्थान पर जो सामाजिक समारोह होते हैं उनमें उनकी उपस्थिति को लेकर या फिर उन्हें अपने व्यवसाय करने की जो आज़ादी है उसमें भी कहीं ना कहीं बाधा देखने को मिलती है। इसके अलावा बुनियादी ढांचे की कमी है, बुनियादी ढांचे की कमी है, उनके लिए इस रूप में कोई भी व्यवस्था नहीं है। सरकार हालांकि प्रयासरत है, लेकिन बुनियादी ढांचे की कमी उनको अपने जो आर्थिक व्यवसाय स्थापित करने की जो नीतियां हैं उसके संदर्भ में उनको नॉलेज ही नहीं है। बुनियादी ढांचे का अभाव, बुनियादी ढांचे का अभाव है। इसके अलावा आप देखेंगे तो सीमित आजीविका के अवसर होते हैं, कुछ गिने चुने कुछ आजीविका के जो क्षेत्र हैं उसमें ये अपने व्यवसाय को स्थापित करते हैं या फिर कार्य करते हैं, जिससे दैनिक स्तर पर इनकी जो मजदूरी है उनको मिलती है और ये अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। इसके अलावा शैक्षिक बाधाएं और स्वास्थ्य देखभाल पे हमने चर्चा की, जिसमें शैक्षिक बाधाएं और स्वास्थ्य देखभाल, आप इस पॉइंट को लिख सकते हैं, शैक्षिक बाधाएं, शैक्षिक बाधाएं व स्वास्थ्य देखभाल। क्योंकि इनमें अंधविश्वास की प्रवृत्ति होती है, इसीलिए यह जो स्वास्थ्य संबंधी जो आधुनिक उपाय हैं उसको अपनाने के बजाय यह अंधविश्वास में ज़्यादा विश्वास करते हैं और जो स्वास्थ्य संबंधी शुरुआती रोग जिसका निदान हो सकता था उसको और जटिल बना लेते हैं और इवन यहाँ तक कि मृत्यु भी हो जाती है और यह उसी जाल में जकड़े हुए होते हैं। तो यह समस्याएं इनको देखने को मिलती हैं। अगर इसके हम नेक्स्ट पार्ट पे बात करें, क्वेश्चन का जो एक संभव समाधान पूछता है, तो संभव समाधान इस रूप में महत्वपूर्ण हो सकता है कि शिक्षा व्यवस्था इनकी उच्च स्तर की की जाए, शिक्षा व्यवस्था से इनको जोड़ा जाए, स्वास्थ्य के लिए सुविधाएं इनको बेहतरीन मिले, इनको आजीविका के जो साधन हैं उसमें सरकार जिस प्रकार से उस्ताद योजना, हुनर हाट योजना जैसे जो स्कीम ला रही है, इसमें इनके द्वारा जो बनाए गए हैंडक्राफ्ट हैं, जो इनकी क्षेत्रीय विशेषता है उसको उभार कर लोगों के सामने प्रस्तुत करें ताकि बाजार जो कनेक्टिविटी है इनकी बढ़ पाए। तो इस रूप में है। भूमि सुधार इस रूप में होना चाहिए कि ये अपने भूमि का स्वतंत्र उपयोग कर पाएँ और किसी भी प्रकार की समस्या के लिए इनको कानूनी एक संरक्षण मिलना चाहिए, यह है। बाकी स्वास्थ्य देखभाल पे पहल हमारी होनी चाहिए, आजीविका में विविधता होनी चाहिए, किसी एक पर्टिकुलर जाति के कामों को देखकर या फिर एक सीमित आजीविका का क्षेत्र ना निर्धारित करते हुए इनके लिए डाइवर्सिटी होनी चाहिए इनके रोजगार में, इनके आजीविका में। तो ये सारी पॉइंट पे अगर हम काम कर लेते हैं, मुद्दे पे काम कर लेते हैं, तो इनका जो भविष्य है वह सुधर सकता है और चीज़ें इनके अकॉर्डिंग हो सकती हैं। और यह जो मेन स्ट्रीम भारत है, मेन स्ट्रीम क्षेत्र है, मेन स्ट्रीम जो राज्य की डेवलपमेंट है, उसमें ये शामिल हो सकते हैं। तो ये सारे की पॉइंट्स हैं जिस पे हमने चर्चा की, खास करके बिहार के जो जो दलित और आदिवासी क्षेत्र हैं उनको मेन स्ट्रीम में लाने के लिए चुनौतियों और उनकी संभावनाएं क्या-क्या हैं। और शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार की आजीविका की जो डाइवर्सिटीज़ है, इन सबको जोड़कर हम इनको मुख्य भूमिका में ला सकते हैं। निष्कर्षतः अगर हम देखें तो कुल मिलाकर जो बेसिक चीज़ है, बिहार में दलितों और आदिवासियों जैसे हाशिए पर रहने वाले समुदायों के सामने सामाजिक और आर्थिक चुनौतियां मौजूद हैं। इससे इससे हम किनारा नहीं कर सकते, लेकिन इससे निपटने के लिए शिक्षा, आजीविका के अवसर, भूमि सुधार, स्वास्थ्य सेवा और सामाजिक समावेशन उपायों को शामिल करते हुए बहुआयामी दृष्टिकोण को विकास करने की आवश्यकता है। सरकारी एजेंसियों, नागरिक समाज संगठनों और समुदाय के जो नेता हैं उनको एक फ्रंट लाइन लीडरशिप देकर हम इन्हें आगे बढ़ा सकते हैं, इनकी जो एक समावेशिता है उसको बेहतरीन कर सकते हैं। तो यह हमारा कंक्लूजन हुआ। तो ये आपके क्वेश्चन का बेसिक जो एक आउटलाइन होना चाहिए, हमने उस पर चर्चा की। आप अपने शब्दों में अपने आंसर को लिखिए, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर अपने आंसर को सबमिट कीजिए। विद इन 72 आवर्स आपको आपका रिव्यू दे दिया जाएगा। और अगर किसी भी प्रकार की समस्या किसी टॉपिक पे आपका आपको होती है तो आप हमें रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, हम आपको उसके संदर्भ में पर्सनल गाइडेंस देंगे। हमारे वेबसाइट, हमारे एप्लीकेशन, हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए और अपने daily answer writing क्वेश्चन को और इम्प्रूव करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए क्वेश्चन के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, व्यस्त रहिए। Thank you, thank you so much, have a great day.